हाँ जी, हेलो वन, कैसे हो आप सभी लोग? देखो सीधे काम की बात करते हैं। BTC मुझे कहाँ तक जाता हुआ दिख रहा है और कहाँ पर से मैं खुद भी शॉर्ट लूंगा, पहले तो वो आपके साथ शेयर करूंगा, फिर मार्केट की जितनी भी इंपॉर्टेंट अपडेट्स आई है ना उनको अपन आराम से डिस्कस कर लेंगे। तो यही आज के इस वीडियो का सार है। और हाँ देखो, एफओएमसी की मीटिंग आने वाली है और आप सभी को पता है कि इंटरेस्ट रेट का अनाउंसमेंट कितना इंपॉर्टेंट है मार्केट के लिए। तो ये जितने भी इंपॉर्टेंट डेटा होते हैं ना वो सबसे पहले मैं टेलीग्राम पर आपके साथ शेयर कर देता हूं जैसे मुझे मिलते हैं। फिर भी आप में से काफ़ी लोग इस चीज़ को इग्नोर करते हैं, टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं करते। भैया इसकी ज़रूरत आपको आज नहीं है ना तो कल लगी जाएगी, तो टेलीग्राम को ज्वाइन करने में जाता ही क्या है, जरूर से ज्वाइन कर लेना, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अभी सीधी मतलब की बात बताता हूँ। देखो काफ़ी दिनों से हम डिस्कस कर रहे थे कि भैया सत्ताईस अट्ठाईस हज़ार तक BTC हमें देखने को मिल सकता है। वो चीज़ आपने आज देख भी ली होगी कि bitcoin ने अट्ठाईस हज़ार चार सौ प्लस का लेवल टच करा है। सिंपल सी बात कि BTC अभी भी जो ये अट्ठाईस हज़ार से लेकर इकतीस हज़ार वाला जो जोन है ना इसके नीचे चल रहा है और यहाँ पर जैसे ही BTC इस जोन के आसपास आता है एक अच्छे खासे रिजेक्शन के चांसेस बनेंगे। लेकिन यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है कि अट्ठाईस हज़ार से लेकर इकतीस हज़ार का ये जो जोन है ना ये पूरा अपने आप में लगभग आठ से लेकर दस परसेंट का जोन है। तो यहाँ पर इस तरीके से बात नहीं हो कि भैया हाँ इस जोन में आ जाए तो ट्रेड हम शॉर्ट के ले लेंगे, क्योंकि टेन एक्स के लेवरेज काफ़ी लोग यूज़ करते हैं, दस परसेंट का आठ परसेंट का अंतर तो ऐसे ही हो जाएगा। तो इससे अच्छा ये है कि अगर BTC आपको तीस हज़ार इकतीस हज़ार के आसपास देखने को मिले ना, कम से कम लेवरेज यूज करना, यहां से काफी ज्यादा चांसेस बनेंगे कि BTC को एक अच्छी खासी रिजेक्शन मिले। क्या कहा मैंने, तीस से इकतीस हजार का एक जोन आप पकड़ के चलो, यहां पर कम लेवरेज का यूज लेना, थ्री टू फाइव एक्स, इससे ज्यादा यूज करने की जरूरत नहीं है। यहां पर मुझे ऐसा लगता है कि BTC के आने के बाद में काफी अच्छी खासी रिजेक्शन BTC को मिलेगी और उसके बाद में BTC फिर से हमें अट्ठाईस हजार या फिर पच्चीस हजार तक देखने को मिल सकता है। इसके अलावा balaji की ये प्रेडिक्शन काफी ज्यादा वायरल हो गई है, जबकि ये सोलह सत्रह तारीख से ही इसके ऊपर बात करना शुरू कर दिए थे कि भैया हाँ bitcoin एक मिलियन डॉलर तक जा सकता है। लेकिन पिछले दो दिनों में ये सुर्खियों में आ गया कि भैया एक मिलियन डॉलर नब्बे दिनों में। अच्छा, जिनको नहीं पता है ना, इन शॉर्ट बता देता हूँ कि फॉर्मर कोइनबेस के सीटीओ है, उन्होंने एक प्रिडिक्शन दी है और ऐसा कहा है कि मुझसे शर्त लगा लो दो मिलियन की, bitcoin आगे आने वाले नब्बे दिनों के अंदर एक मिलियन डॉलर को भी टच कर सकता है। एक मिलियन डॉलर आईएनआर में आप रफली बोल सकते हो आठ करोड़ साढ़े आठ करोड़ आप रफली बोल सकते हो। तो इतना BTC की प्राइस, एक BTC की प्राइस आगे आने वाले नब्बे दिनों में हो सकती है। इन्होंने रीजन बताया हाइपर इन्फ्लेशन, इसकी वजह से bitcoin की प्राइस इतनी जाएगी, ठीक है। अब देखो कहीं ना कहीं जो यूएस की गवर्नमेंट है, अब देखो इस प्रिडिक्शन के ऊपर काफ़ी बड़े-बड़े जो ऑथर टाइप के लोग हैं उन्होंने काफ़ी इसको भला बुरा कहा, खरी खोटी सुनाई। लाइक यहाँ पर जो ब्लैक स्वान के ऑथर है उन्होंने भी कहा कि ये स्टूपिड थिंग है, और सेम चीज़ जो पीटर सर है उन्होंने भी कहा कि इनकी ये जो प्रिडिक्शन है वो स्टूपिड है, जो कि आप में से काफ़ी लोग मान भी रहे होंगे कि एक लाख डॉलर की बातें तो होती थी, यहाँ पर एक मिलियन डॉलर की बात भी होने लगी, वो भी तीन महीनों के अंदर। बाकी आपकी जो राय है ना वो कमेंट करके बताना। इसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट बात कि जो फेडरल रिजर्व है, जो यूएस की गवर्नमेंट है, वो ये कह रही है कि देखो हाल फिलहाल जो यूएस का बैंकिंग सिस्टम है ना, वो अभी भी मजबूत है, कोई डरने वाली बात नहीं है, लिक्विडिटी की कहीं भी कमी नहीं है। अच्छा, लिक्विडिटी से याद आया कि यहाँ पर जो बड़े बड़े बैंक है, जैसे bank of Canada, bank of England, bank of Japan, union central bank, Swiss national bank, इन्होंने एक जॉइंट स्टेटमेंट जारी करा है कि अगर किसी भी और बैंक में अब लिक्विडिटी की कमी आती है, किसी भी तरीके से कोई बैंक के दिवालिया होने की अपडेट आती है, तो वहां पर ये जो सभी बैंक है ना, वो यूएस डॉलर की लिक्विडिटी प्रोवाइड कर देंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ऐसा इस स्टेट में बताया गया है। तो इससे हम थोड़ा सा ये मान सकते हैं कि अभी जो बैंकिंग क्राइसिस हमें देखने को मिल रहा है ना, उसके ऊपर ये थोड़ा एक राहत की खबर है। लेकिन अभी भी देखो बहुत सारे बैंक्स के ऊपर खतरे के बादल मंडरा रहे हैं। जो सिलिकॉन वैली बैंक है उसका रिपल इफेक्ट काफ़ी और बैंकों पर पड़ेगा, तो कहीं ना कहीं ये एक चिंता का विषय है। अगर और बैंक फेल होते हैं ना, जो कि नॉन Crypto वाले होंगे, अगर Crypto वाले बैंक हुए तो भैया असर तो Crypto पे भी पड़ेगा, लेकिन अगर नॉन Crypto वाले बैंक्स का कहीं ना कहीं दिवालिया निकलता है तो भैया सीधी सी बात है Crypto के लिए ये एक पॉजिटिव बात होगी, पैसा जो है Crypto में या फिर बाकी मार्केट में आ सकता है। तो कहीं ना कहीं ये मतलब की बात थी कि एक तो फेडरल रिजर्व ये बोल रहा है कि किसी भी तरीके से डरने की बात नहीं है, यूएस बैंकिंग सिस्टम जो है अब स्ट्रांग है, लिक्विडिटी की कोई कमी नहीं है। और यहाँ पर इन्होंने एक जॉइंट स्टेटमेंट भी जारी करा है जो सारे ये बैंक है उन्होंने, और कहा है कि किसी को भी अगर कोई दिक्कत होती है बैंक को तो हम यूएस डॉलर लिक्विडिटी प्रोवाइड करेंगे। अगली अपडेट की बात करें तो यहाँ पर ताइवान से भी एक पॉजिटिव अपडेट आ रही है। ताइवान ने क्या अनाउंसमेंट करा है कि देखो federal supremacy commission chairman confirm that the Iceland top financial watchdog will regulate crypto. तो यहां पर जो ताइवान की सरकार है, जो रेगुलेटर है, वो Cryptocurrency को रेगुलेट करने जा रहे हैं। अब देखो Cryptocurrency रेगुलेशन से जुड़ी हुई जब भी अपडेट आती है ना, तो एक पॉजिटिविटी तो आती है कि हाँ, जो अब सरकारें हैं, जो छोटे बड़े देश है, वो Crypto को बैन की नज़र से नहीं देख रहे हैं, क्योंकि उनको भी पता है कि Crypto में कोई बुराई नहीं है। जो स्कैम होते हैं, इसके अलावा जो क्राइसिस होते हैं, इसके अलावा जो बड़े बड़े दिवालिया कांड में देखने को मिलते हैं, इसकी वजह से रेगुलेशन की जरूरत है बस। तो वो चीज़ जो है ताइवान कहीं ना कहीं करने जा रहा है। ताइवान के जो रेगुलेटर्स है वो अपने यहाँ पर Cryptocurrency को रेगुलेट करने का अनाउंसमेंट कर चुके हैं। अगले अपडेट की बात करें तो यहाँ पर मैंने माइक्रोसॉफ्ट से जुड़ी हुई एक अपडेट दी थी। आपको याद हो कि माइक्रोसॉफ्ट का जो एज ब्राउजर है वो Crypto वॉलेट इंटीग्रेट कर सकता है। अब यहाँ पर उस वॉलेट के बारे में ज़्यादा डिटेल नहीं थी, लेकिन हाँ अभी अपडेट्स आ रही है कि इथीरियम वॉलेट बताया जा रहा है कि इथीरियम वॉलेट की टेस्टिंग हो रही है वेब ब्राउजर के अंदर। कहीं ना कहीं ये भी एक पॉजिटिव बात है और इथीरियम वॉलेट का यूज़ भी इससे बढ़ता हुआ हमें दिख रहा है। अगली अपडेट की बात करें तो यहाँ पर देखो Shiba Inu की जो बर्न रेट है ना, वो काफ़ी ज़्यादा बड़ी है। और हमने ये तो देखा है कि भैया बर्न रेट बढ़ती है लेकिन प्राइस डाउन जाता हुआ दिखता है, लेकिन कहीं ना कहीं अभी जो ये bitcoin की रैली हमें देखने को मिल रही है ना, इससे थोड़ा अल्ट्स पर भी हमें असर देखने को मिल रहा है। लेकिन यहाँ पर अब देखो काफी लोगों के मन में ये क्वेश्चन है कि bitcoin तो इतना बढ़ गया लेकिन अल्ट्स में कोई रैली बड़ी देखने को नहीं मिल रही। bitcoin धमाधम पाँच दस पंद्रह परसेंट बढ़ता हुआ जा रहा है, लेकिन अल्ट्स में हमें कोई ज़्यादा बड़ा मूव देखने को नहीं मिल रहा। इसका एक सिंपल सा रीज़न आप इस तरीके से भी समझ सकते हो, अगर आप इस समय कुछ पैसा Crypto में डालना चाहते हो तो मोस्ट प्रोबेबली आप bitcoin में पैसा डालोगे, क्योंकि आपको पता है कि भैया इस समय सेफ और जो लॉन्ग टर्म में अच्छा प्रॉफिट दे सकती है वो bitcoin ही है। तो इसीलिए लोग जो है या फिर जो इंस्टीट्यूशंस भी है वो थोड़ा bitcoin की तरफ फोकस करें, डोमिनेंस इसकी वजह से ज़्यादा बढ़ रही है। और जैसे ही थोड़ा bitcoin से प्रॉफिट बुकिंग स्टार्ट होगी, अल्ट्स में आपको बड़े बड़े मूव देखने को मिल जाएंगे। तो एक सिंपल सा कम शब्दों में और एक छोटा सा रीजन मैंने आपको बता दिया, ठीक है। अगली अपडेट की बात करें तो ये कार्डानो से जुड़ी हुई है। Cardano transaction volume exceeds 30 billion ADA market rebound. तो यहाँ पर कार्डानो के अंदर भैया वापस से वॉल्यूम आना शुरू हो गई है। और मैंने आपको ये बात पहले भी कही है कि कार्डानो कोई बुरा प्रोजेक्ट नहीं है, सिर्फ इसमें प्रॉब्लम अभी ये हो रही है कि लोगों का जो बड़ा इंटरेस्ट है अभी ADA की तरफ जाता हुआ नहीं दिख रहा है। इंस्टीट्यूशंस की नज़र में भी ADA है, लेकिन अभी कोई बड़ी इसमें बाइंग नहीं हुई है। जैसे ही थोड़ा सा मार्केट सुधरता हुआ हमें दिखेगा, सुधरने से मेरा मतलब है कि थोड़ा सा हमें लगे कि बुल रन स्टार्ट हो गया है या फिर प्री बुल रन में हम हैं, उस समय ADA भी बाकी अल्ट कॉइन्स की तरह आपको काफ़ी ज़्यादा बढ़ता हुआ दिखेगा। और यहाँ से आप समझ ही सकते हो ना कि कार्डानो की जो ट्रांजेक्शन वॉल्यूम है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ रही है। 30 बिलियन ADA की ट्रांजेक्शन वॉल्यूम भी हमें देखने को मिली है। तो कहीं ना कहीं इतनी चिंता का विषय नहीं है कि ADA की प्राइस नहीं बढ़ सकती है, ADA कभी बढ़ेगा ही नहीं वगैरह वगैरह। तो ये एक सिंपल सी बात है। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही था, इतनी ही मार्केट की अपडेट्स थी। जो बैंक के कुछ स्टेटमेंट्स थे वो मैंने आपको बताया, इसके अलावा मार्केट की कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स। तो आई होप ये सारी अपडेट्स आपको पसंद आई होगी। तो वीडियो पसंद आया हो तो डेफिनेटली वीडियो को लाइक करना है, चैनल आप ही के काम का तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके रख लेना है। मिलते हैं जल्दी नई अपडेट के साथ। टिल then जय हिंद, जय भारत।